वीदा पीपिल हम भारत के लोग पूरी दुनिया जो संग्ठन के नियम जितने भी गुरुप के नियम है या जब लोग संग्ठित होते हैं उन नियम उको मानती है उन पे चलती है जो सफल संग्ठन है पूरी दुनिया के या भारत में भी जो सफल संग्ठन है वो सारे के सारे ही बुद्ध के नियम पर चलते हैं बुद्ध ने दुनिया का सबसे पहला संक्ठन बनाया जिसको संग बोलते थे, बुद्ध, धंब, संग, संग में जिसमें उनके बहुत सारे इस्टुडेंट थे जो बाद में 50,000 से भी जादा करीब हो गए, वो नियम इतने जबर्जस्त नियम है कि सारी दुनिया के धंब सि वही उन नियम को भूल गए, इसलिए उनके संक्ठन बन नहीं पाए, वो सारे संक्ठन यहां वीदा पीपल में लागू किये गए हैं, जिसको विनय पीटक के नाम से जाना जाता है, विनय का मतलब है नियम और पीटक का मतलब है टोकरी, यानि के नियम की टोकरी, भग्नव बुद्ध ने कोई प्लान नहीं बनाया, कि उनको कोई संग इस्थापित करना है या संग बनाना है, उन्होंने तो बस जो जानकारी दुख को दूर करने की थी, वो सीखी और सिखाने लगे, एक से दो, दो से चार, पांच, फिर साथ और ऐसे करते करते वो बढ़ने लगे, व आप शादी करेंगे, तो इसलिए कुछ नियम जो यहां कारगार हैं, वो मैं यहां बता रहा हूँ, विनेपीटिक के, क्योंकि सारा इसी काधार पर चलेगा, जो भिक्कों के बिलकुल ऐसे नियम है, उनको नहीं बता रहा, जो सिर्फ ग्रस्त छोड़ने वालों के लिए हो समय वो जो सीखने के लिए नया स्टुडेंट आता था, उसको सबसे पहले अपना मन साफ करना होता था, यहां भी सबसे पहले जो किसी को सिखाने जाएगा या जो सीखेगा उसका मन साफ होना चाहिए, अगर वो मन से साफ नहीं होगा, मन में कोई पाप, कोई चोरी, कोई जालच, कोई करोध, कोई घ्रना, कोई बदला, कोई भावना, अगर ऐसा लेके आता है, तो वो अपना नुपसान जादा करेगा, हमारा कम करेगा, क्योंकि लोग उसे पहचान जाएंगी और वो कहीं काभी नहीं रहेगा, इसलिए मन सबसे पहले साफ करना चाहिए, क्योंक करकर सबका किया, सबका कल्यान किया, तो मन को साफ करने के बाद में, आप सीखें कि कैसे सामने वाले से बात की जाती है, कैसे उसको देखा जाता है, कैसे जाचा जाता है, कैसे परखा जाता है, अपने साथियों को देखें, लगातार इस टच में रहें, प्रसंद करें, बात नहीं करनी है तो बुद्धुक दस साल तक इस ट्रेनिंग के बाद में एक टेस्ट लिया करते थे जिसको उपसंदा बोलते थे यानि कि वो भिक्कु से पूछते थे कि भिक्कु बताईये कि आपने क्या-का सीखा है सारे भिक्कु मिलके पूछा करते थे जो बड़े टीचर होते थे कई वार ऐसी भी टेस्ट हूँ है कि जब भिक्कु ने ये कहा कि मैं अब तयार हूँ और पढ़ाने के लिए जाना चाहता हूँ गाउं में, शेहर में, कस्वे में तो एक वार भग्नवान बुद्ध ने उससे पूछा कि अगर आप वहां जा रहे हो और कुछ लोगों को जब पढ़ाओगे और वो आपकी बात नहीं सुनेंगे तो आप क्या करोगे तो भिक्कु ने कहा कि मैं दुवारा उनसे निवदन करूँगा, दुवारा अपनी बात कहूँगा तो उनसे कहा कि अगर आपकी बात नहीं सुनी और उन्होंने गाली बकी आपको तो क्या करोगे तो भिक्कु ने कहा कि मैं समझूंगा कि उन्होंने मुझे गाली बकी, मुझे मारा नहीं ये अच्छा किया फिर उन्हें कहा कि अगर उन्होंने आपको मारा तो आप क्या करोगे तो उने कहा, भिक्कु ने कहा कि अगर वो मुझे मारेंगे तो मैं इस बात के लिए शांती और संतोज रखूंगा कि उन्होंने सिर्फ मुझे मारा, मुझे जान से नहीं मारा फिर भगवार ने कहा कि अगर आपको जान से मार दिया तो आप क्या करोगे तो भिक्कु ने कहा कि मैं उनका आभारी रहूँगा, उनका एहसान मन्द रहूँगा कि उन्होंने मुझे जीवन से, इस दुख वाले जीवन से मुक्त कर दिया तो भगवान ने कहा कि आप परिक्षा में पास होगे, अब आप लोगों को पढ़ाने जा सकते हैं यानि कि इतना कठिन काम था कि लोग पढ़ने को त्यार नहीं थे, गाली बगते थे, डंडे मारते थे, मिट्टी के ढले मारते थे, उस समय ऐसे टीचर त्यार किये जाते थे, जो इन सब बातों को सेहन कर सकें एक वार का उधारन, मैं करीब 25 साल पहले कुछ लोगों के पास गया, कि उनको कुछ मैं बात बताओं, अच्छी बात बताओं, और उन लोगों को जब मैंने बात बतानी शुरू की, तो वो मेरे पे हमलावर हो गये, और मैं महां से आ गया, तब मुझे समझ में आया, कि साम यही बात बुद्ध के समय रही होगी, कि उनका मान से किस तर इसकदर जगणा हुआ होगा, क्योंकि बुद्ध ने जो अपने सिस्ट्रों से कहा, कि पांच बातें पहले आप अपने मन को साफ करने के लिए, इसको अच्छी तरह से सीख लिए, वो पांच बातें जो उन्हो में किसी भी तरह की चोरी आपको ड़ी करनी है फिर आपको हिंसा नहीं करनी है सामने वाला जिसको आप पढ़ाने जा रहे हैं अगर वो कुछ ऐसा बोलता है तो उसको गाली गलौच नहीं करती है या उसकी बात नहीं सुननी है ऐसा नहीं करना है उसकी पूरी बात सुननी है जोड-जोड से बोलके उसको दवाना नहीं है, ये भी हिंसा में आता है, तो आप उसकी पूरी बात सुनें, सारी बात समझें, और ये देखें कि आप असफल कहां हो रहे हैं, वो आपकी बात को समझ क्यों नहीं पा रहा है, तो अपने से बड़ा जो टीचर है, उसको साथ ल या आपने सिगर्ट पीनी सुर खर दी, शराब पीनी सुर खर बी outta आपने जुआ खेलना शुरू कर दिया, आपने जुए चोरी की बात करनी शुरू कर दिया, या आपने कहा कि ये ठीक है, कोई बात नहीं, तो ये वेबचार में आता है, या आपने वहाँ इस तरी की बात स्टार्ट कर दी, या कोई इस तरी है, अगर सिखाने वाली तो उसने पुर्स की बात सुरू कर दी, अपना इंटरेश्ट दिखाना सुरू कर दिया, तो सामने वाला आपको teacher नहीं मानेगा, वो आपकी बात सुनेगा नहीं, इसका मतलब बात आपकी कितनी वी अच्छी है, मगर आप खराब हैं, तो वो बात मानेगा नहीं, तो आपका वेबचार बिलकुल नहीं होना चाहिए, और आप वेबचार के दिसा में कोई कदम आपका नहीं उठना चाहिए, ये बात है, इसके लाबा कहीं कोई ऐसा कर्म हैं, जिससे आपके ऐसा लगता है कि सामने वाला उल्टा समझेगा, या समझ नहीं पा रहा है, तो ऐसा करता नहीं करना चाहिए, उस समय सांत रहना चाहिए, व्यक्तिव को देखते हुए, शांत होना चाहिए, तो यह जो पांच सील का सिध्धान्त है जिसमें हत्या नहीं करना है यानि कि उसकी बात की हत्या नहीं करनी है चोरी नहीं है किसी भी काम चोरी वगरा कुछ नहीं करनी है संग की चोरी नहीं करनी है है पैसे की चोरी नहीं करनी है या नशापता नहीं करना है और नहीं जूट बोलना है यानि कि आप किसी बात को बड़ा चड़ा कर नहीं कहेंगे कि हमारा तो जो वीदा पीपल है वो इतना ही बताईए गप मत मारिए क्योंकि गप मारने में और जूट बोलने में बहुत सारे संग्ठन बरबाद हुए जिन्हों ने कहा कि हम 2009 में ये कर देंगे वो कर देंगे 2019 भी चले गई 2020 भी चले गई कुछ नहीं हुआ जिन्हों ने कहा कि पूरे देश में हमारा हर एक जिले में संग्ठन है और हर एक जिले में हमारे समगतन प्राप्ट है। उस हकीकत यह है कि जब उनको मुसीवत आती है तो उनके जो बड़ बात छोड़े हैं जो चोटे लोग है वो दिधम को नहीं मैंते हैं तो इस तरह का कोई गप इस तरह की जूट या इस तरह की कोई अतिबात ना करें, काम इमानदारी से करेंगे तो बड़ा हो जाएगा, मगर जूंट बोलके करेंगे, तो नहीं होगा ये पांच बातें बुद्ध उनको बताते थे और भी बहुत सारी बाते बताते थे क्योंकि यहाँ भिक्कों की बाते हैं और भिक्कों साथ भीजा करते थे, जहां वो देखता था और सीखता था और टेनिंग करता था दस साल तक. दस साल के बाद उसका टैस्ट होता था जिसको सम्दाबूता थे, फिर वो अकिला जा सकता था सिखाने के लिए. दस साल तक लगातार सिखाएगा फिर वो बड़ा टीचर होता था बड़ा विक्कु बोलता था जिसको महा थेर बोलते थे तो इस तरह से सिखाने का नियम उन्होंने बनाया जब व्यक्ति खुद हो जाता और जो चौमासा लगता था यानि जो वस्सावाज जब बारिश का मह बारिश ने आ आई तो आप जब सिखाने वादे जितने टीचर हैं वह बीच बीच में अपना बैटकर बात करते रहे हैं क्या दिक्कत आई क्या नहीं आई अपने बले टीचर से पूछें और बले टीचर से पूछें कोई यockey उसका आंसर बतादेगा आपको कोई दिक्कत बढ़े हैं तो अपने आपको बढ़ाने कि नियम थे इसके लावा एकरकर्म किया है तो उसको दंड का भी विधान था यानि अपने न को अगर को तोड़ता है या किसी कोई teacher किसी teacher को मारता है या आपने माता पिता को मारता है, या कहीं कोई ऐसी हत्या करता है, तो वो सब्षबरेटण थे, उस पर उनको पूरा पूरा निकाला होता था, यानि संघ से हमैसा के लिए कलंकित करके निकाला जाता था, और भी छोटी छोटी गलतियों के, संघ द्वारा आदिस दिये जाते थे, जिसको किया है, तो सारा संग मिलकर उसको पनिस करेगा, क्या है अपने इसमंडेनी है? वो नियम यहाँ ही लागु हो भी आ हैंगे जब भी कोई संग के अगेंश्ट में काम करेगा या संगु को तोड़ेगा उसको दंड उसी नियम से मिलेगा जो विन्य के अंदर नियम भग्नवान बुद्ध ने निर्धारित किये हुए हैं जो बताये हुए हैं तो ये उनके अपने आपको ठीक करने की अपने आपको टेनिंग थी इसके लाबा वो एक तरह के कपड़े पहनते थे यहां तो ऐसी बात नहीं है क्योंकि भिक्कु तो है नहीं तो इसलिए सब अपने कपड़े पहन सकते हैं मगर कपड़े सालिता के साथ पहने पूरे जाएंगे तो कपड़े आपके ऐसे होनीची है जिस पर कोई प्रसंद ना उठाए यह अपनी त्यारी का होता था और आपको जब जाएंगे कहीं और कैसे काम करेंगे बाहर जाने से उसके नियम लगते जब आप जाएंगे तो संग में जाएंगे संग का मतलब है कि दो चार आपको साथ जाएंगे अकेरे नहीं जाएंगे वहां जाएंगे जाके आपको पढ़ाने के लिए जाना पड़ेगा यानि के पढ़ाने वाले को आप अपने यहां नहीं बुलाएंगे आप उसके यहां जाएंगे जिसको पढ़ाना है वहां बैठेंगे वहां उसकी बात समस्या सुनेंगे उसकी मदद करेंगे फिर उसे पढ़ाएंगे पढ़ाने के बाद अगर वह आपको थोड़ा नासा पानी देता है तो सालिंता के साथ घ्रण करेंगे और अगर वह कुछ मदद करना चाहता है तो संग लेगा इंडूजल आदमी नहीं ले सकता यानि इंडूजल की कोई आडेंटिटी नहीं अकेला व्यक्ति नहीं ले सकता और वह संग में जमा होता है तो यहां भी अगर आपको जाते समय कोई यह कहता है कि मैं कुछ देना चाहता हूं, तो वो संग ही लेगा, एक व्यक्ति नहीं ले सकता, ऐसे नियम बाद में finance वाले लोग बना के आपको देंगे, ये भगवान बुद्ध का नियम था, क्योंकि जो भी मदद करेगा, जो भी देगा, पढ़ाने के बदली में, पहले पढ़ाएंगे, सिखाए कोशिस करें कि इस्त्री को इस्त्री ही पढ़ाए, वही समझाए, मगर अगर इस्त्री या महिला को आपको पढ़ाना पड़े, तो उनके परिवार के लोगों के साथ में कोशिस करें कि खुले में पढ़ाएं, ये बुद्ध के नियम है, बंद कमरे में कोई नहीं जाते हैं या तेडे पढ़ जाते हैं ऐसे नहीं बैठेंगे सीधे बिलकुल से बैठेंगे तो टीचर का अची तरह बाद, बाद में वो लोग करेंगे, ये टीचर के जो नियम है, ये नियम बड़े सरल है, जब आप टीचर है तो इसका ऐसास होना चाहिए, कि आप एक सिख्षक हैं, एक सिख्षक हैं, पढ़ा रहें, आप ये मान के चलें कि आप बुद्ध ही हैं, और बुद्ध की तरही महा बहवार करें, पढ़ाएं, आप ये मान के चलें कि आप अंबेटकर हैं, और अंबेटकर की तरही महाँ पर बहवार करें, आप ये मान के चलें कि आप कवीर हैं, तो कवीर की तरह बहवार करें, आप ये मान के चलें कि आप गुरु रवीदास के सिस्से हैं, तो उनी की तर master था कहसी बुद्ध की बात बता रहा था ये तो रोटी को चपड़ चपड़ खा गया ये तो ढुखो भरे पेट पे भी दूद्ध पी ये तो ऐसा था के यहीं लेट गया यहीं पढ़ गया इसकी तो भासा बड़ी है बेकार थी वह बाद मने करेंगे और आपका पढ़ाना बेकल हो जाएगा कोई आपकी बात को माने करें इसलिए जब आप पढ़ाएं तो अपने आचार वहार उठना बैठना चलना देखें बुलकुल एक टीचर की तरह अपना वहार को करें आम आदमी की तरह नहीं क्योंकि जब हम किसी कुछ बताते हैं तो हमारा वैवार सिख्ख की तरह है सिखाने वाली तरह होना चाहिए जब आप कहीं जाएं तो लालत से ना पढ़ाएं यानि कि यह ना सोचें कि यह हमारे संगों को या वीदा पीपल कुछ देगा या मुझे कुछ खाने को देगा या मुझे कुछ बांदेगा अगर आपने ऐसा मन में रखे पढ़ाया तो आप पढ़ा नहीं सकते क्योंकि लालच आपके पढ़ाई को रोक देगा आपका ध्यान इसी बात पर रहेगा इसलिए जिन लोगों ने बाद में पैसे क्या नियम बान दिया वो पढ़ा नहीं पाए और इसलिए यह संग जितने भी थे वो खराब हो गई और सारा के सारे गुलामी दुबारा से आ गए भग्नवान बुद्ध ने सबसे पहली नेटवर्किंग की थी नेटवर्किंग मत्दब उनके सिस्टम बने हुए थे कि जहां भग्नवान बुद्ध अपने भिक्को संग के साथ रहते थे वो जहां अग्वासा काग्चा बताता हा उसकी समस्य जाती थी इसका ऐसे इसका ऐसे कड़ो वो सारी सीजेह वहां नेटवर्किंग के अंदर होती थी और फिरी ती यानी कि जो आपने पढ़ाना है वो एक साही पढ़ाना है और उसके बदले में आपने कुछ लेना नहीं है भगनवान बुद्ध ने हर एक अपने जो पढ़ाने वाले टीचर थे उनकी कोई भी आइडिंटिटी जो पढ़ानी थी वो नहीं रखी खतम कर दी यानि उनका नाम भी बदल दिया उन है मकर यहां भी आप यह मांगे चलें कि जब आप पढ़ाने जाएं तो आप जो वीदा पीपल की बात है या जो बुद्ध की बात है या जो बावसाब अमेटकर ने बात कही है उसको ध्यान में रखते हुए आप उद्देश से को पढ़ाएं अपने आपको आगे ना रख चाहिं रखेंगे तो ना आपका नाम आगे बढ़ेका ना आपकी पढ़ाई आगे बढ़ेगी बुद्ध जब चले गए और खतम होगे तो बुद्ध के समय तक भी बुद्ध की कोई आइडेंटिटी नहीं थी लोगों ने उनकी आइडेंटिटी बनाई उनका नाम बनाया उनका नाम बुद्ध का धम जो था धम का नाम भी बुद्ध पर रख दिया मगर बुद्ध ने ये कहा था कि मेरे जाने के यही आपका टीचर होगा ऐसे यही बावा साव अमेठ कर गए जो किताब जिसको सम्मिधार बोलते हैं वह हमें रास्ता दिखाती है वह फूरी पूरी एक तरसे बावा साब ही है उन्हीं का विचार है उन्हीं की किताब है तो हमें उसी विचार पे चलना है, उसी किताब पे चलना है, सफलता की गारंटी 200% है, क्योंकि बुद्ध के संग्ठन की अभी तक भी गूँच पूरी दुनिया में है, पूरी दुनिया में चलता है, संग का संग्ठन भारत में अभी स्टार्ट हुआ है, चल रहा है आप ये मान के चलें के आप बुद्ध के संग को दुबारा से बना रहे हैं उसके नियम के अधार पर एक वार बना कर देखिए जब पूरी दुनिया में इसमें कामियावी है तो आपको कामियावी क्यों नहीं मिलेगी क्योंकि आपके दादा के नियम है आपके परदादा के नियम है पूरी दुनिया लाव उठाती है तो आप इस पर लाव उठाइए धन्यवाद कर दो आपके पूम्ल उठाइए जढ मतम दोरे नोग bees जड़ ने आप इस झालाइए से घसे है अभा गए खाइए सिंग ए्यार आप आपके पर ढाए जापके पह दो ने शोरे आपके में वन ऐभलाइ оставे है झाल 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 झाल